टॉप थ्री बेस्ट स्मार्टफून फॉर मॉल्टी टास्किंग के लिए गेमिंग के लिए जागर आपने कोई भी हैवी सॉफ्टेर डालों इस्टाउल करना आप सभी के लिए मैं स्मार्टफून बताऊंगा जो क्या पता से 11000 के बिलेड में ले जाकते हो बात करते हैं सही लिए गेमिंग के साथ बेस्ट है तो अगर आपने हाई सैटिंग पर करनी है जा अगर आप हाड़कोर गेमिंग करना जाते हो आप इस स्मार्टफून पर कर्स हो तो आपको कोई भी प्रॉब्लम इशू नहीं आने वाली एंड इसमें आपको IPS LCD देखने को मिल जाते है तो आप इतना भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि आपको 10,000 के बथर में सुपर एमुलेट डिस्प्ले देखने को मिलेगी ठीक है तो इसमें आपको IPS LCD देखने को मिल जाते है ट्रिपल कैमरा देखने को मिल जाते है प्लस LED फ्लैस के साथ क्रंट कैमरा मतलब सेल्फी आपको इसके में स्पेसिफिकेशन की थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं तो यह डिस्प्ले की बातों को 6.78 इंच IPS LCD देखने को मिल जाते है पुरसासर की बातों को आपको meadias Tech Heelio GP70 देखने को मिल जाता है जो कि Verbacci के साथ बेंटर की बात करूं आपको फार ताउजन टूहंडर म incompile Si देखने को मिल जाते है कैम्रे की बात करू आपको ट्रिपल कैमरा देखने को मिल जाता है 60 मकल थो ऍो मपक्ष्ट प्लस मिल जाते है प्लस आपको Rouge सेल्फी बात करूं आपको एड मेगापिकसल सलफी देखने को मिल जाते है स्टूरेज की बात करूं मैंने आपको पहले भी बता दिया था कि चार वेरिड में में देखने को मिल जाता है 스mats भी आप लेना जाते हो जो भी आपके बजट रेंज में सैट बैठता है आप उसके और जा सकते हो प्राइज की बाद करो आपको 10,200 के बजट रेंज में इंफिनिक्स होट तैंग देखने को मिल जाएगा तो यह मिन स्पेसिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिया इंफिनिक् सब्समार्ट नंट करते हैं तो अगर आपने ग興味ी करने हैं मुझी डास्किंट करने हैं आप सब्सक्यलत अगरे आप चाता हूँ कि जो फून है में देखने को मिलता है फ सिलवर कलर कंति इसको बहुत जागा सूट करते हैं आपको IPS LCD देखने को मिल जाती है स्मार्टफोन में जो की 60 रिफ्रेशिट के साथ आती है दो वंड में फून देखने को मिलेगा 64GB स्टोरे प्लस 128GB स्टोरे आपको देख लेना जो भी आपको स्टोरे सही लगती है आप उसके हो जा सकते हो आपको MediaTek Helio G85 देखने को मिल जाता है जो की 12 nanometer technology के साथ बेस्ट है आपको triple camera देखने को मिल जाता है 48MP प्लस 8MP प्लस 2MP आपको 8MP के साथ selfie देखने को मिल जाती है 6000 mAh की battery देखने को मिल जाती है 18W का fast charger प्लस आपको reverse charging भी स्पोर्ड करता है यह smartphone जो की Realme Naso 20 का plus point आजाता है प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि सबसे ज़्यादा बिकने वाला 10,000 के budget range में सबसे ज़्यादा बिकने वाला smartphone है Realme Naso 20 बहुत ही लोग इसको purchase करें Realme एक trusted brand है top brand में से आता है आपको कोई भी problem issue नहीं आने वाली अगर आपका 10,000 अगर आपका budget है 10,000 तो आपके पैसे खराब नहीं जाने बाले अभी बात कर लेता है थोड़ी सी main specification की deeply थोड़ा सा बता देता हूँ तो display की बात करूँ आपको 6.5 inch HD plus display देखने को मिल जाती है जो कि मैंने आपको बता दिया आपको IPS LCD देखने को मिल जाती है ठीक है जो कि 16 refresh rate के साथ देखने को मिल जाती है processor की बात करूँ आपको 4GB RAM मिल जाएगी प्लस आपको 64GB storage अगर आपने 128GB storage की और जाना आप उसके और भी जा सकते हो देखने को मिल जाती है तो मैंने आपको बता दिया Realme Narzo 20 के तो मैं आपको बता देना चाता हूँ फिर से repeat कर देता हूँ कि फून का design and फून के colors वगरा है and back side में जो camera की shape आती है वो सच में वहुत ही ज्यादा इसको suit करती है तो अगर आपको भी ऐसा फून चाहिए तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाता हूँ इस smartphone का जो design है वो बहुत ही ज्यादा different देखने को मिलता है तीन colors में देखने को मिलता है जो color आपको suit करता भी आप उसके और जा सकते हो आपको पसंद आने वाला है plus मैं आपको बता देना चाता हूँ कि 6000 mh की battery इसमें देखन प्लस आपको reverse charging भी sport करता है यह smartphone आपको triple camera देखने को मिल जाता है इंड में पक्सल के साथ selfie मिल जाती है फून जो वह फूर वेरिड में देखने को मिलता है 11 nanometer technology के साथ बेस्टा इसका जो processor एंड आपको IPS LCD देखने को मिलेगी जो की gorilla glass 3 की production के साथ देखने को मिलती है तो य plastic frame में देखने को मिलता है तो आपको case दाल कर इसको use करना पड़ेगा नहीं तो scratch बगर आने देडर रहते हैं और कोई भी problem issue नहीं आने वाला आप यूज कर सकते हो normally easily use कर सकते हो long time पर यूज कर सकते हो तो यार अभी मैंने आपको top 3 smartphone बता दियो जो कि आप 10 से 11,000 के budget range में ले सकते हो एंड अगर आप इनमें से कोई भी ले ले लेते हो आपका एक पैसा भी खराब नहीं होने वाला आप long time पर इन को use कर सकते हो gaming कर सकते हो multi-tasking कर सकते हो जब कोई भी आप हैवी application पर काम कर सकते हो तो यार अभी मेरी वीडियो यही पर हो जाती है खत्रम अगर दोस्तों को बेदना उनको भी गया दना कि चैनको करें सब्सक्राइब वीडियो को ले लाइक एंड इस्स्ताग्राम पर फॉलो लिंक कर रहा आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में देखने को मिल जाए उसको चावड कर ले रहा है अभी मिलते है नेक्स्ट वीडियो में अब यह आपके साथ श्यर करें के एंड अगर आपको कैमरे के अकॉर्ड स्मार्टफोन चाहिए उसकी वीडियो पहले ही कियो है इसको चावड कर ले लेने मिलते है नेक्स्ट वीडियो में वीडियो आपके साथ तेंक्यो